नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। वक्त हो गया है हमारी खास पेशकश का। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार जब जब धरती पर पाप बढ़ा है तब तब भगवान विष्णु किसी न किसी रूप में धरती पर पापियों का विनाश करने के लिए प्रकट हुए हैं। तो वहीं जबलपुर में करीब पचास फुट की ऊंचाई पर शिला स्वरूप भगवान गजानंद विराजमान है, जो कल्कि स्वरूप है, जिन्हें सुप्तेश्वर गणेश कहा जाता है। तो आइए जानते हैं इस मंदिर के बारे में।
जबलपुर का सुप्तेश्वर गणेश मंदिर, यहाँ घोड़े पर सवार हैं गजानन। कल्कि अवतार में पूजे जाते हैं भगवान गणेश। भक्त मनोकामनाओं के लिए लगाते हैं अर्जी। मंदिर में नहीं है कोई गुंबद या दीवार। यहाँ स्वयंभू है भगवान गणेश की प्रतिमा। मनोकामना पूरी होने पर बप्पा को सिंदूर चढ़ाने की है परंपरा। आपने कई गणेश मंदिरों में भगवान गणेश को उनके वाहन मूषक की सवारी करते देखा होगा, लेकिन मध्य प्रदेश के जबलपुर शहर में एक ऐसा गणेश मंदिर है जहां भगवान मूषक की सवारी नहीं बल्कि घोड़े की सवारी करते हैं। यही वजह है कि यहाँ भगवान गणेश की पूजा कल्कि गणेश के रूप में की जाती है। जबलपुर शहर की रत्ननगर की पहाड़ियों पर स्थित सुप्तेश्वर गणेश मंदिर में भगवान की स्वयंभू प्रतिमा स्थापित है। करीब पचास फीट की ऊंचाई पर भगवान गणेश की प्रतिमा शिला स्वरूप में है। यहाँ भक्त मनोकामनाओं के लिए अर्जी लगाते हैं। मनोकामना पूरी होने पर भगवान गणेश को सिंदूर चढ़ाने की परंपरा है। तो वहीं मंदिर स्थापना की कहानी भी बहुत रोचक है। कुछ सालों पहले रत्ननगर की पहाड़ियों को अवैध तरीके से तोड़ा जा रहा था। उसी दौरान एक महिला को एक शिला पर भगवान गणेश के दर्शन हुए और उसने वहां पूजा की, जिसके बाद धीरे धीरे इस जगह की ख्याति बढ़ती गई। लोग यहाँ पूजा कर मन्नतें मांगने आया करते थे। लोगों की मन्नत पूरी होती गई और यहाँ आने वाले भक्तों की संख्या भी साल दर साल बढ़ती गई। भक्त यहाँ मनोकामनाओं के लिए अर्जी लगाते हैं। भगवान गणेश का वाहन चूहा है, लेकिन सुप्तेश्वर गणेश मंदिर में स्थित प्रतिमा में वे घोड़े पर सवार हैं। यहाँ स्थित भगवान गणेश की प्रतिमा काफी विशाल है। कहा जाता है कि प्रतिमा पाताल तक समाई है। सिर्फ भगवान गणेश की विशाल सूंड धरती के बाहर नजर आती है, जबकि शेष शरीर धरती के अंदर है।
मंदिर करीब डेढ़ एकड़ क्षेत्र में फैला है। मंदिर में भगवान को सिंदूर और झंडा चढ़ाने तथा वस्त्र अर्पित करने की परंपरा है। मान्यता है कि भगवान गणेश की चालीस दिन नियमित पूजा अर्चना करने वाले भक्तों की मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। मनोकामना पूरी होने के बाद लोग दर्शन अनुष्ठान करते हैं। जो सिंदूर चढ़ाने की अर्जी लगाते हैं वे लोग सिंदूर चढ़ाते हैं। सुप्तेश्वर गणेश मंदिर में कोई गुंबद या दीवार नहीं है। यहाँ भगवान गणेश की प्रतिमा स्वयंभू है। भक्तों को प्राकृतिक पहाड़ी में जिस स्वरूप में भगवान है उसी स्वरूप में पूजा करने का अवसर मिलता है। गणेशोत्सव में प्रत्येक दिन सुबह धार्मिक अनुष्ठान एवं शाम को महाआरती की जाती है। साल भर में मंदिर में तीन माह में एक बार सिंदूर चढ़ाने की रस्म अदा की जाती है। इसके अलावा गणेश चतुर्थी से ग्यारह दिन गणेशोत्सव में विशेष पूजा अर्चना की जाती है। प्रत्येक माह गणेश चतुर्थी को महाआरती की जाती है। वहीं श्री राम नवमी एवं श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव पर भी मंदिर में विशेष पूजा का विधान है। भगवान गणेश यहाँ आने वाले सभी भक्तों की मनोकामनाओं को पूरा करते हैं।
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
राजनीति से जुड़ी हर एक खबर पर होगी हमारी नजर।
न कोई शोर शराबा, न कोई एजेंडा।
जिम्मेदारों से करते हैं तीखे सवाल,
जनता के मुद्दों का रखते हैं ख्याल हम।
पक्ष और विपक्ष के बीच निष्पक्ष खड़े हैं हम,
निष्पक्ष और निडरता के साथ
बात करते हैं हम, क्योंकि प्राइम टीवी है हम।
पहुंचेंगे हम वहां जहां हर खबर दबाई जाती है। दिखाएंगे वो जो आपकी नजरों से रहता है ओझल। पहुंचेंगे हर जिले के कोने कोने तक, जिले की हर खबर से आपको कराएंगे रूबरू। खबरों में रफ्तार, बेखौफ अंदाज, प्रदेश में बनेंगे आपकी आवाज। प्राइम टीवी, सच साहस और सरोकार के साथ।
डांस भी होगा, मस्ती भी होगी, लगेगा हंसी का जबरदस्त ठहाका। आधे घंटे का होगा भरपूर मनोरंजन जब आप देखेंगे मजेदार वीडियोस। वायरल स्टेशन सिर्फ प्राइम टीवी पर।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। वक्त हो गया है हमारी खास पेशकश का। गणेश चतुर्थी के मौके पर हम आपको सिक्किम में बने गणेश टोक मंदिर के दर्शन करवाएंगे। यह मंदिर नाथुला मार्ग पर गंगटोक शहर से सात किलोमीटर दूर है। यहाँ पर छोटी पहाड़ी पर प्रथम पूजनीय भगवान श्री गणेश जी का एक मंदिर स्थापित है। तो आइए जानते हैं इस मंदिर के बारे में।
सिक्किम का गणेश टोक मंदिर बेहद खास है। गणेश जी का ये मंदिर षटकोणी आकार का काफी छोटा है। ये मंदिर इसके अंदर जाने के लिए रेंगना भी पड़ता है। उन्नीस सौ तिरपन में बना है ये मंदिर। गणेश चतुर्थी के मौके पर आपको सिक्किम में बने गणेश टोक मंदिर के दर्शन करवाएंगे। यह मंदिर नाथुला मार्ग पर गंगटोक शहर से सात किलोमीटर दूर है। यहाँ पर छोटी पहाड़ी पर प्रथम पूजनीय भगवान श्री गणेश जी का मंदिर है। गणेश टोक भगवान गणेश को समर्पित एक बहुत छोटा मंदिर है। यह मंदिर मुश्किल से एक व्यक्ति को समायोजित कर सकता है और एक साथ इसके अंदर जाने के लिए रेंगना भी पड़ता है। टोक शब्द का वास्तविक अर्थ स्थानीय भाषा में मंदिर है, इसलिए इसका अनुवाद गणेश मंदिर के रूप में किया जाता है। उन्नीस सौ तिरपन में निर्मित विचित्र और ज्वलंत हिंदू मंदिर आगंतुकों को बर्फ से ढकी कंचनजंगा पहाड़ियों और गंगटोक शहर के मनोरम दृश्य प्रस्तुत करता है। पहाड़ और हरियाली के बीच ठंडी हवा के झोंके और बारिश की बूंदों के चलते अक्सर यहाँ रूमानी सा एहसास चारों तरफ बिखरा हुआ रहता है। यहाँ पार्किंग के पास से मंदिर तक जाने का रास्ता एक सुंदर द्वार से होकर जाता है, जो संभवतः सिक्किम शैली में निर्मित किया जाता है। षटकोणी आकार का ये एक छोटा मंदिर है, जहाँ कुछ लोग ही एक साथ मंदिर में प्रवेश करके दर्शन का लाभ ले सकते हैं। मंदिर के चारों तरफ बालकनी बनी हुई है, जो एक व्यू पॉइंट की तरह से काम करती है। यदि मौसम साफ हो तो यहाँ से मंदिर परिक्रमा करते हुए कंचनजंगा पर्वत और गंगटोक शहर के दूर तक नज़ारों का आनंद लिया जा सकता है। गणेश टोक का मंदिर इतना छोटा है कि किसी भी भक्त को मंदिर में भगवान गणपति तक पहुंचने के लिए रेंगना पड़ता है। पहाड़ियों की प्राकृतिक सुंदरता ने मंदिर की लोकप्रियता को